UPSC में घरेलू कामकाजी महिलाएं किस तरह से तैयारी कर सकती हैं, इस पर हम लोगों को बात करनी है, क्योंकि बहुत सारे मैसेज इस चीज़ को लेकर भी आए हैं। आप इस चीज़ को देखिए, जो महिलाएं घरेलू रूप से कामकाज में इन्वॉल्व हैं या जो Housewives हैं, वो किस तरह से, उनको बिल्कुल पहली चीज़ तो डिमोरलाइज नहीं होना है कि UPSC उनके लिए नहीं है, ऐसा नहीं है। आप बिल्कुल कम समय शुरुआत में देकर धीरे-धीरे अपने जो समय की ड्यूरेशन है वो आप बढ़ा सकते हैं और फिर आप अपनी तैयारी को बहुत अच्छे मुकाम पर लेकर जा सकते हैं। शुरुआत कैसे करनी है, देखिए सबसे पहले आप कोशिश करें मिनिमम तीन घंटे दिन में आप निकालें, ठीक है। तीन घंटे आप कोशिश करें, क्योंकि देखिए इतना तो आपको शुरुआत में करना ही पड़ेगा। बाकी बच्चों को मैं सलाह देता हूं कि वो पाँच से छः घंटे निकालें, बट घरेलू कामकाजी महिलाएं जो हैं, क्योंकि वो घर के कामों में बिजी होती हैं या फिर वो साथ में कोई जॉब वगैरह भी कर रही हैं, तो उनके पास समय की कमी होती है, ठीक है, पारिवारिक जिम्मेदारियाँ भी उनके साथ होती हैं। तो आप कोशिश करें तीन घंटे मिनिमम, चाहे एक दो घंटे दिन में निकाल लें, एक घंटा रात में निकाल लें, ताकि आप अपनी तैयारी को थोड़ा सा शुरुआती तौर पर एक अच्छी मजबूती से स्टार्ट कर सकें। करना क्या है उन तीन घंटों में? उन तीन घंटों में सबसे पहले आप आधा घंटा कोशिश करें कि न्यूज़पेपर को समय दें, ठीक है, क्योंकि न्यूज़पेपर की हैबिट डालना आप लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। करंट अफेयर आपको पता चलेगा तब आकर चीज़ें आप कहीं ना कहीं पर आंसर राइटिंग में उसको आप इन्वॉल्व कर पाएंगे। दूसरी चीज़, जो बाकी समय बचा है उसमें आप शुरुआत करें एनसीईआरटी की, और एनसीईआरटी में आप कोशिश करें कि दो सब्जेक्ट आप साथ में लेकर चलें। जैसे आप मान लीजिए राजनीति ले सकते हैं, इतिहास ले सकते हैं, शुरुआत में बस इतना लेकर भी आप चलें। और सबसे पहले शुरू करने से भी पहले आप लोग पाठ्यक्रम को देखेंगे, UPSC का प्रीलिम्स का सिलेबस देखेंगे, UPSC का मेंस का सिलेबस देखेंगे। इन दोनों सिलेबस को देखने के बाद आप बहुत अच्छे से एक बार सूक्ष्म विश्लेषण कर लें कि कौन सी जो सेक्शन है जिसमें आप थोड़ा बहुत, जैसे एकेडमिक बैकग्राउंड होगा आपका, थोड़ी बहुत तैयारी आपने उस समय पर की होगी तो, और उसके बाद एक ऑप्शनल का आप लोग डिसाइड कर लें कि कौन सा वैकल्पिक विषय आप साथ में लेंगे। उस पर भी एक वीडियो आ चुकी है, आप उसकी हेल्प भी ले सकते हैं। जब ये चीज़ें हो जाएं सिलेबस देखने के बाद, उसके बाद सेकंड स्टेप आप करेंगे UPSC के पीवाईक्यूज देखेंगे, ठीक है। पिछले पाँच साल का लगभग आप ज़्यादा ना भी देख पाएं तो पाँच साल के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आ रहे हैं प्रीलिम्स और मेंस में, वो देख लें। ये देखने के बाद आप एनसीईआरटी शुरुआत करेंगे और तीन घंटे का समय आप डेली निकालना शुरू करेंगे, जिसमें आधा घंटा आप दे दीजिए न्यूज़पेपर को, बाकी दो ढाई घंटे का जो समय बचा उसमें आप दो सब्जेक्ट साथ में ले सकते हैं और शुरुआत करेंगे एनसीईआरटी से। ये करते करते अगर आप दो महीने तक लगभग तीन घंटे का समय निकालते हैं ना, दो से ढाई महीने, तो थोड़ा सा आप UPSC की तैयारी से थोड़ा सा फ्रेंडली हो जाएंगे और फिर आपको धीरे धीरे इस तैयारी का जो ड्यूरेशन है वो बढ़ाना है। जब आपको लगे कि हाँ आप तीन घंटे में मैं अच्छा कर पा रही हूँ, तो थोड़ा सा समय फिर आपको निकालना है, फिर इसको तीन से चार करना है और चार से पाँच करना है। मैक्सिमम कोशिश करें कि आप छह घंटे तक पहुंच जाएं। अगर आप छह घंटे तक चली गई, ठीक है, प्रीलिम्स तक आप ऐसा कर सकते हैं, मेंस में आप समय थोड़ा और निकाल सकते हैं जब आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाए।
लेकिन प्रीलिम्स तक आपकी तैयारी में अगर आप छह घंटे तक चली गई, छह घंटे आपको डेली पढ़ना है, उस दौरान में फिर मुझे लगता है कि छह घंटे इनफ है UPSC के लिए, आप लोगों के लिए। बस करना क्या है फिर आपको, जैसे मैंने बोला कि दो, जो दो से ढाई घंटे का समय है, दो सब्जेक्ट देना है, फिर आपका जो समय छह घंटे आपने बढ़ाया ना, उसमें आप कोशिश करें दो दो घंटे करके एक सिलेबस टॉपिक तो दोनों वही रखेंगे, सब्जेक्ट दो ही रखेंगे, दो घंटे आपने राजनीति पढ़ लिया, दो घंटे आपने इतिहास पढ़ लिया, लेकिन थोड़ा सा समय फिर आप निकालेंगे आंसर राइटिंग के लिए और प्रीलिम्स के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने के लिए। क्योंकि देखिए UPSC दोनों स्तर पर, चाहे वो प्रीलिम्स की परीक्षा हो, प्रारंभिक स्तर हो और जो मुख्य परीक्षा हो, दोनों में आपकी अलग स्किल चेक करता है। प्रीलिम्स परीक्षा में आपका बिल्कुल सूक्ष्म आपको ये देखता है कि आपकी पारखी नजर कितनी है, आप वैकल्पिक अगर जो क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, बिल्कुल मल्टीपल चॉइस जो क्वेश्चन होते हैं एमसीक्यूज, वो कैसे सॉल्व कर सकते हैं आप, ठीक है। और जो मेंस का पेपर है उसमें आपकी बिल्कुल एनालिटिकल नॉलेज चेक होती है, आपका विश्लेषण का स्तर जांचा जाता है। तो आपको देखना होगा कि देखिए शुरू से इसकी थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस आपको करनी होगी प्रीलिम्स के पेपर टेस्ट सीरीज की और मेंस के टेस्ट सीरीज की। तो जो मैं आपको कह रहा हूं कि छह घंटे के समय में आप पहुंचेंगे, उसमें आप एक घंटा कोशिश करेंगे कि उसमें एक आंसर लिख लें और कुछ दस से पंद्रह आंसर क्वेश्चन आप लोग प्रीलिम्स के देख लें। इस तरह से अगर आप तैयारी को आगे लेकर जाते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपको UPSC की तैयारी में आपको समय थोड़ा ज़्यादा लग सकता है। हो सकता है जहां लोगों को डेढ़ साल का समय लगता है आपको दो साल लग जाए या दो से थोड़ा सा ज़्यादा भी लग जाए, बट आपकी तैयारी बहुत अच्छी होगी। और बार बार मैं बात ये दोहराता रहता हूँ, एनसीईआरटी को स्किप ना करें। एनसीईआरटी को लेकर UPSC में हम लोगों ने Delight IAS पर एक समरी कोर्स शुरू किया हुआ है, बहुत अच्छे तरीके से टीचर्स आप लोगों को करवा रहे हैं। तो हाउस वाइफ से भी मैं ये आग्रह करना चाहूंगा कि आप सबसे पहले उस प्लेलिस्ट को अच्छे से देख लें। करंट अफेयर की वीडियोस आईआर और इकोनॉमिक्स पर मैं डेली लेकर आ रहा हूं, तो वहां पर भी आप उसकी हेल्प ले सकते हैं। तो वो वीडियोस तो आप फ्री टाइम में देख सकते हैं। देखिए वीडियोस के टाइम को आप अपनी तैयारी के टाइम में इन्वॉल्व नहीं करेंगे, वो थोड़ा एक्स्ट्रा रखेंगे। आप चलते फिरते जब भी आपको समय लगे आप वीडियोस देख लीजिए, लेकिन जो तीन घंटे मैं आपको बोल रहा हूं वो कोर आपकी बैठ के बिल्कुल टेबल पर आप उसकी तैयारी करें अच्छे से उसको, ताकि आपके माइंड में वो चीजें जाएं, आपके लंबे समय तक वो आपकी मेमोरी में स्टोर रहें। तो इस तरह से आप धीरे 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 तैयारी को आगे करते हुए शुरुआत में तीन घंटे, फिर कोशिश करें दो महीने बाद वो चार घंटे हो जाएं, फिर कोशिश करें छह महीने बाद आप लगभग छह घंटे के टाइम शेड्यूल में आ जाएं। फिर धीरे धीरे करके इस तरह से आप अपनी तैयारी को आगे लेकर जा सकते हैं। मुझे लगता है कि ये एक तरह तैयारी का बहुत ही बेहतर मार्ग हो सकता है। इस तरह से आप अगर आगे बढ़ते चले जाएं तो मुझे नहीं लगता कि आपको सिलेक्शन में कहीं पर भी कोई दिक्कत हो सकती है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी तैयारी को बहुत अच्छे तरीके से करते चले जाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।